तनिता जी आपने बहुत अच्छी जानकारी दिये अब हम ये जानना चाहते हैं आपसे कि जिस वक्त आप इस बीमारी से जूज रहे थे तो आपने आपको आपने भरोसा और संबल कैसे दिया क्योंकि लोग इस बीमारी को सुनते ही बहुत डर जाते हैं देखिए मैं एक Christian believer हूँ मेरे पास एक Bible ही था और कोई आदमी से मिल जूल नहीं सकते थे क्योंकि नर्स लोग डॉक्टर लोग हमारे कमरे के बाहर से मुझसे बात सीख करती थी तो मुझे बहुत दुख लगा लेकिन जो Bible मेरे हाथ में था वो मेरे सबसे बड़ा comfort था Bible इतना comfort पाया कि issue मसी मेरे साथ है वो इसका मुसे मैसुस हुआ लेकिन आपने क्योंकि Bible का जिक्र किया और मैं इससे पहले भी यही सवाल पूछ शुकी हूँ अनिथा जी Bible से आपको उर्जा मिली होगी positivity मिली होगी वो ताकत मिली होगी भीतर से लड़ने की इस वाइरस से ल वो तो सही होगा लेकिन जो चंगा करने वाला है वो issue मसी है मेरी तरफ से में बोलना चाहत हूँ क्योंकि issue मसी ने बोला है मैं कभी आपको नहीं चोड़ूँगा ना थ्यागूँगा तो वो अच्छन मुझे बहुत तसली दिया because I can only मैं मेरा कुद का experience ही बोल सकती हूँ क् जब अक्यला पर मैसूस हुआ था मुझे कभी-कभी आसू भी आ रहा था क्योंकि बहुत isolation में है चाहे हम हमारे परिवार लोग से WhatsApp में बात करते हैं फिर भी हमको अक्यला पर मैसूस हुआ था क्योंकि कोई भी डॉक्तर भी हो हमरे से बाहर से चाहर मेटर पांच मेटर दू होता है वो वेरा issue में से मुझे चाह करते हैं बहुत बहुत शुक्रिया अनिता जी आप हमारे साथ जोड़ी और हम उम्मीद करते हैं कि वो सारे लोग जो इस वक्त घर पर बैठें आपको देख रहे हैं आपको सुन रहे हैं नमस्ते भारत के जरिए उन्हें एक संदेश मि है कि यूँ आफ टो बी पॉजिटिव यूँ नीड तो पैनिक और अपना खयाल रखें डॉक्टर पर भरुसा रखना है आपको दोक्टर जो इलाज कर रहा है ना उस पर भरुसा रखना है क्योंकि इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है डॉक्टर आपको सिम्टम के बेसिस सांस की बीमारी के लिए दवाई दे रहा है और मलेरिया की दवाई दे रहा है इन तीनों का कॉंबिनेशन ही आपको ठीक कर सकता है अब कोलकाता की भी बात कर लेते हैं कोलकाता की रहने वाली एक लड़की ने कोरोना को मात देने वाली इस लड़की के होसले को लोग सलाम क और इसलिए रबस्ते भारत में हमें खबर आपके लेकर आये हैं अब ये लड़की लोगों से कोरोना से कैसे भी